आप देख रहे हैं Jai Bharat TV.
सर मैं वर्ष 2010 में देहरादून में प्राइवेट जॉब भी करता था, साथ में डीएवी कॉलेज में बीए फर्स्ट ईयर की तैयारी कर रहा था। और जब जब शाम को तीन बजे कमरे में पहुंचा, पुलिस आता है देहरादून का कि मनोज कुमार आपका नाम ये है बोलता है। पुलिस बिना कारण बताए देहरादून थाने पे लेकर रात भर मुझे मारपीट किया, मेरे दोनों कान पे करता। ये मामला चलते रहा देहरादून कोर्ट में, दो महीने चार महीना जेल में रहा। आठ साल मैंने ये लड़ाई लड़ा। खंडूरी सर को लिखा, खंडूरी सर ने जांच के लिए बिठाया तो पुलिस कुछ हरकत में आया, लेकिन मामला कोर्ट में होने के कारण पुलिस जांच करने के बजाय डायरेक्ट मुझे धमकी दिया करके मुझे अपराधी बना दिया गया। इस जांच के लिए मैंने हरीश रावत जी को भी लिखा। हरीश रावत जी ने देहरादून पुलिस से जांच कराने के बजाय पिथौरागढ़ से करवा दिया। प्रधानमंत्री ने उत्तराखंड सचिव गृह सचिव को एक लेटर दे रखा है इस मामले की जांच किया जाए। कहीं से कोई न्याय नहीं मिला। पुलिस प्रशासन पिथौरागढ़, डीएम पिथौरागढ़ और पुलिस महानिदेशक देहरादून मेरे मामले को संज्ञान नहीं लेता है, तो मुझे मजबूर होकर 26 जनवरी से देहरादून में भूख हड़ताल करना पड़ेगा। जिन लोगों ने मेरे साथ गलत कर रखे है वो पुलिस अधिकारी है, उनका मजबूत पकड़ है। अगर आज मैं इस मामले को कोर्ट में लड़ता हूं तो चाहे सरकारी वकील या प्राइवेट, बिना पैसे का हो नहीं सकता है और ना मेरे पास इतना पैसा है। जिस समय मुझे गिरफ्तार किया था उस समय मेरी उम्र 19 साल था, आज मुझे 36 साल है। क्या डीजीपी सर, ये पुलिस की भर्ती जो खुला है, क्या आप मुझे ये 36 साल की उम्र में 19 साल की वरीयता दे सकते हो? मैं उत्तराखंडी हूँ, मैं कोई पाकिस्तान से आया हुआ व्यक्ति नहीं हूँ, कोई बाहरी स्टेट का नहीं हूँ।
आपको एक तारीख बता रहा हूं, उत्तराखंड की तारीख है 3 अगस्त 2010। तब मुख्यमंत्री थे डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक। क्या आपको याद है 3 अगस्त को क्या हुआ था 2010 के दिन? मैं आपकी याददाश्त लाने की कोशिश करता हूं। उस दिन अचानक मीडिया में चर्चा हुई कि मुख्यमंत्री निशंक को बम से उड़ाने की धमकी दी गई है। कब? 15 अगस्त के दिन ऐसा कर दिया जाएगा। जैसे ही ये खबर बाहर आई, दूसरे दिन अखबारों में, मीडिया में, चारों तरफ ये मामला छा गया और एक मुख्यमंत्री को धमकी देने का मामला था तो पुलिस भी सक्रिय हो गई। अब शायद आपको याद आया होगा, लेकिन इस प्रकरण में जो दो आरोपी पकड़े गए, लंबे समय तक ये केस चला। आज मैं आपको इसलिए याद दिला रहा हूं क्योंकि उस केस में जो पकड़े गए दो आरोपी थे उन्हें कोर्ट से दोष मुक्त करा दिया गया है, यानी कि वो रिहा हो गए। पुलिस साबित ही नहीं कर पाई कि उन दो युवाओं ने मुख्यमंत्री को धमकी दी थी, उन्हीं का हाथ था, क्योंकि दिया नहीं था। और लेकिन इस पिछले 14 सालों में वो दो युवा कहां हैं आज, वो क्या कर रहे हैं? एक आरोपी जो तब थे, अब दोष मुक्त हो चुके हैं, उनसे मैं आज आपकी मुलाकात करा रहा हूं और ये कहानी आपको अंदर तक झकझोर देगी। ये है मनोज कुमार। इनका चेहरा आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देखिए।
जो अखबार में जो कटिंग आप देख रहे हैं उसमें एक मनोज कुमार भी हैं, यही हैं जिनको पुलिस ने गिरफ्तार किया था, जिन पर आरोप था कि इन्होंने मुख्यमंत्री को बम से उड़ाने की धमकी दी, तत्कालीन मुख्यमंत्री रमेश पोखरियाल निशंक को। सात साल केस चला देहरादून की कोर्ट में साहब, दलीलें पेश हुई दोनों तरफ से, लेकिन पुलिस साबित नहीं कर पाई कि ये दोनों युवा, इनके साथ एक युवा और जो इस वक्त हमारे कैमरे में नहीं है लेकिन मनोज कुमार हैं, ये बरी हो गए। बरी तो हो गए लेकिन पूरा जीवन बर्बाद हो गया। आज 36 साल उम्र हो चुकी है और कागजों का पुलिंदा लेकर मनोज कुमार पूरे उत्तराखंड में मंत्री, मुख्यमंत्री, अधिकारियों के दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि जो सरकारी नौकरी का वक्त था वो निकल गया केस लड़ते लड़ते, और दोषी करार दे दिया गया था तभी लोगों द्वारा, पुलिस द्वारा, लेकिन कोर्ट में जब मामला साबित नहीं हुआ बरी हो गई, लेकिन जिंदगी तबाह हो गई। हम आज बात करेंगे मनोज कुमार से। मनोज जी, पहले तो आप ये बताइए कितने उम्र आपकी इस समय हो चुकी है, क्या सरकारी नौकरियों के लायक आप बचे हैं, क्या स्थिति है इस वक्त?
सर, मैं वर्ष 2010 में देहरादून में प्राइवेट जॉब भी करता था, साथ में डीएवी कॉलेज में बीए फर्स्ट ईयर की तैयारी कर रहा था। और जब ये घटना घटा था उस समय मैं एडवोकेट राजेंद्र सिंह नेगी के पास शपथ पत्र बनाने के लिए गया था। तो शाम को 3 बजे कमरे में पहुंचा, पुलिस आता है देहरादून का कि मनोज कुमार आपका नाम ये है बोलता है, तो हाँ बोला। तो उनके द्वारा बोला आपका नंबर क्या है, तो मैंने बोला सर मेरा नंबर मुझे पता नहीं है। चलो कमरे में चलो करके गया, कमरे में ले गया, सारे लड़कों को साथ में उठा के ले गया। पुलिस बिना कारण बताए देहरादून थाने पे लेकर रात भर मुझे मारपीट किया, मेरे दोनों कान पे कर दिया। तो जब मैंने कबूल जुर्म नहीं किया तो पुलिस ने मुझे छत पे लटका के मारपीट किया। जब मेरा कोई नहीं, नहीं था आगे पीछे, मैंने अपने घर के इष्टों का नाम लिया, हे कोटगाड़ी माँ मैंने गलत कर रखा है तो उसके लिए गलत करा उसके लिए। इसी बीच में किसी अज्ञात व्यक्ति के द्वारा बताया गया कि मैंने सर धमकी दिया, तो क्यों दिया बोला, उसने साफ बोला मैं 10वीं क्लास टॉपर हूँ, 12वीं टॉपर हूँ, बीए फाइनल हूँ, गोल्ड मेडलिस्ट हूँ, कम्युनिस्ट पार्टी से पत्रकार संस्था से भी जुड़ा हूँ, नौकरी ना।
नहीं, ए, एक मिनट मनोज भाई, हम इसको ना सिलसिलेवार तरीके से जान रहे हैं। पुलिस ने पुलिस ने क्या कहा आपसे कि आपने कौन सी धमकी बताया, आपको क्या कहा?
पुलिस ने ये बोला कि 100 नंबर में फ़ोन किसने किया है, तो मुझे इस घटना के बारे में कोई जानकारी नहीं था और पता नहीं क्या किया, या पुलिस जाने या वो अधिकारी जाने या जिसने कर रखा वो जाने, मुझे इस घटना के बारे में कोई जानकारी नहीं था।
और फोन क्या था वो?
मैंने पुलिस को साफ कहा कि घटनास्थल में मोबाइल पकड़ा गया, सिम किसी धर्मेंद्र का नाम का है, मुझे आवाज़ का रिकॉर्डिंग दिया जाए, अगर आवाज़ का रिकॉर्डिंग मेरा पाया जाने पर मैं सज़ा, मुझे फांसी की सज़ा होगा, मैं तैयार हूँ। ये मामला चलते रहा, देहरादून कोर्ट में 2 महीने 4 महीना जेल में रहा, 8 साल मैंने ये लड़ाई लड़ा। उस दौरान मुख्यमंत्री से लेकर जितने भी पुलिस अधिकारी था इस मामले की जांच के लिए लिखा, हरीश रावत, खंडूरी, निशंक जी, पुलिस महानिदेशक, किसी ने मेरे आवाज़ को नहीं सुना। तो मैं यहाँ से 2017 में कोर्ट से बरी हुआ। बरी होने के बाद पिथौरा
कोर्ट ने क्या कहकर आपको दोष मुक्त किया?
कोर्ट ने उनको ये बोला कि आप सबूत पेश करें पुलिस को, लेकिन पुलिस बार बार झूठ बोलते रहा, कभी कुछ कभी करके टालता मतलब, लेकिन उस दौरान मेरा आईटीबी में नौकरी लगने वाला भी था। पुलिस की गलती से मुझे इस उत्पीड़न सहना पड़ा और पुलिस ने, कोर्ट ने साफ बोला कि आपके ऊपर गलत हो रखा है, आपके भविष्य को देखते हुए हम आपको बरी करता हूँ, पुलिस की गलती से तुम्हारे को जेल रहना पड़ा, ये मामला चला, इसलिए तुम्हारा पैरवी करने वाला कोई नहीं है, इसलिए हम तुम्हारी सच्चाई को देख के कोर्ट से बरी कर रहा हूँ कि जज साहब ने ये आदेश दिया।
मुख्यमंत्री निशंक चूंकि उस समय थे, उन्हीं को बम से उड़ाने की धमकी दी गई थी। जो भी वो व्यक्ति था, पुलिस तो कुछ साबित कर नहीं पाई, आप पकड़े गए थे, आप बरी हो गए। तो क्या मुख्यमंत्री निशंक से भी आपने मुलाकात की, उनको भी कोई पत्र दिया कि साहब ये मामला मेरे साथ हो गया था, आप ही से जुड़ा हुआ मामला है, कभी मिले आप निशंक?
हाँ सर, ये सोलह पाँच दो हज़ार उन्नीस में मुख्यमंत्री जी का भ्रमण मुनस्यारी में था, आम सभा था, वहाँ पर मैंने अपनी बातें रखा, लेकिन वहाँ इंसाफ तो नहीं मिला। वहाँ कुछ राजनीतिक प्रतिद्वंद्वियों ने मुझे वंचित करने के लिए मेरे ऊपर शांति भंग का केस करके मुझे आवाज़ उठाने से वंचित किया गया। ये मामला भी मैंने मुनस्यारी थाने में लिखा, लड़ा। और
19 में तो त्रिवेंद्र रहे होंगे ना मुख्यमंत्री, 2010 में ही जब आए थे निशंक पिथौरागढ़।
2010 की बात, दो हज़ार सोलह सोलह पाँच दो हज़ार ग्यारह में,
अच्छा,
तो वहाँ पर उनको द्वारा कोई जवाब नहीं मिला। उसके बाद मैंने खंडूरी सर को लिखा, खंडूरी सर ने जांच के लिए बिठाया, तो पुलिस कुछ हरकत में आया, लेकिन मामला कोर्ट में होने के कारण पुलिस जांच करने के बजाय डायरेक्ट मुझे धमकी दिया करके मुझे अपराधी बना दिया गया। इस जांच के लिए मैंने हरीश रावत जी को भी लिखा, हरीश रावत जी ने देहरादून पुलिस से जांच कराने के बजाय पिथौरागढ़ से करवा दिया। पिथौरागढ़ पुलिस का कहना था कि मामला देहरादून से है तो पिथौरागढ़ मामला नहीं बनता है, टाल मटोल कर दिया। काफ़ी संघर्ष सहना पड़ा। इस सदमे से मेरी माँ का भी मृत्यु हो चुका है और मैं इसी सिलसिले में ग्यारह जनवरी के बाद बरी से होने का पिथौरागढ़ डीएम के माध्यम से मुख्यमंत्री, आईजी, डीआईजी, मुख्य सचिव, गृह सचिव, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री तक लिख चुका हूं। सारे विभागों का मेरे पास जवाब आया कि हमने आपके मामले को उस स्तरीय जांच बिठा दिया गया, लेकिन उसके बाद कुछ सुनवाई नहीं हुआ।
अब आप जब यहाँ से बरी हुए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से, तो उसके बाद आप हाई कोर्ट भी गए थे। क्या हाई कोर्ट से आपने मांग की थी? नौकरियों में, सरकारी नौकरी में उम्र की वो चाहते थे आप थोड़ा छूट मिले, या कंपलसेशन के लिए भी आपने क्या कहा था? हाई कोर्ट ने क्या कहा?
मैं इससे पहले राष्ट्रपति को लिखा, मानव अधिकार ने लिखा, मानव अधिकार ने पुलिस महानिदेशक देहरादून को एक लेटर दिया और अनुसचिव ज्योति त्रिपाठी के द्वारा पुलिस अधिकारी को लेटर दे चुका है, इसमें जांच किया गया उत्पीड़न के मामले में। राष्ट्रपति ने उत्तराखंड के चीफ सिक्योरिटी को लेटर दे रखा, प्रधानमंत्री ने उत्तराखंड सचिव गृह सचिव को एक लेटर दे रखा, इस मामले की जाँच किया जाए। कहीं से कोई न्याय नहीं मिला तो मैं हाई कोर्ट में गया था, अपने को नौकरी जो से वंचित रहा उसके एवज में मुझे नौकरी दिया जाए और दोषी अधिकारियों के खिलाफ जांच किया जाए। इसी बीच में मैं पिथौरागढ़ में जनता दरबार में गया था, वहां पर तैनात उक्त एसडीएम संतोष कुमार पांडे के द्वारा भी मेरे ऊपर मारपीट किया गया। उसका मामला मुख्यमंत्री, सीएम हेल्प नंबर सभी जगह लिख चुका हूं, लेकिन आज दो हज़ार
इसका तो एक वीडियो भी आया था सामने मारपीट।
हाँ उनका वीडियो वायरल हो रखा है। मैंने प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, आईजी देहरादून को भी भेज चुका हूं, लेकिन अभी तक कहीं से ना तो उक्त अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई किया गया उल्टा तब से मैं दर दरे ठोकरे खा रहा हूँ। मैं सरकार का खिलाफ नहीं हूँ, मैं सरकार से विनती कर रहा हूँ कि जो मेरे तीन आठ दो हज़ार दस से अभी तक आर्थिक नुकसान हो रखा है उसकी भरपाई मुझे मुआवजा दिया जाए। जो सरकारी नौकरी से वंचित रहा और मेरा पूरा फ्यूचर ख़राब हो गया, उसके जगह में कहीं ना कहीं मुझे सरकारी नौकरी में वरीयता दिया जाए। और जो मैंने कनिष्ठ सहायक में भी किया था उसमें भी टेस्ट ही निकला, कंप्यूटर नहीं होने से मुझे वहाँ से भी हाथ धोना पड़ा। वर्तमान समय में मैंने ये सिंचाई विभाग मेट में कर रखा, कई प्रतियोगिता में मैंने तैयारी कर रहा हूँ, इसमें मुझे वरीयता दिया जाए। मैं मुख्यमंत्री जी से, पुलिस महानिदेशक से अपील करता हूँ, एक गरीब की भविष्य को देखते हुए मुझे न्याय दिया जाए। मेरा यही आस्था लेकर मैं, अगर ये मामला मेरा पच्चीस छब्बीस जनवरी दो हज़ार पच्चीस तक मेरे मामले में उत्तराखंड सरकार, पुलिस प्रशासन पिथौरागढ़, डीएम पिथौरागढ़ और पुलिस महानिदेशक देहरादून मेरे मामले को संज्ञान नहीं लेता है तो मुझे मजबूर होकर 26 जनवरी से देहरादून में भूख हड़ताल करना पड़ेगा। और इस दौरान मेरे साथ कुछ भी अनहोनी होता है तो जिसमें इसमें भ्रष्ट अधिकारी, शासन प्रशासन, जिन लोगों को मैंने पत्राचार लिख चुका हूं उनकी होगी। मैं एलआई विभाग देहरादून और एलआई विभाग को भी मैंने पत्र जारी कर चुका हूँ, प्रतिलिपि भेज चुका हूँ। बस मैं सरकार से यही चाहता हूँ कि जिन लोगों ने गलत किया है उनको तो दंड मिलना चाहिए, लेकिन मैंने गलत किया ही नहीं हूँ तो मुझे क्यों दंड दिया जाए। मैं एक अपराधी की तरह जी रहा हूँ। अगर सरकार मुझे न्याय नहीं देता है तो मुझे इच्छा शक्ति मृत्यु दिया जाए, जो मैं राष्ट्रपति के द्वारा मैंने इच्छा शक्ति मृत्यु के लिए पत्र दिया था, राष्ट्रपति ने उत्तराखंड के चीफ सिक्योरिटी को लिख चुका है, लेकिन चीफ सिक्योरिटी के यहाँ से कोई जवाब नहीं आ, आ रहा है। हर अधिकारी का कहना है कि आप न्यायालय में जाए। न्यायालय ने मुझे, मैं छत्तीस साल का हूँ, मैं देहरादून सिविल कोर्ट में केस नहीं लड़ सकता हूँ, मेरे पास इतनी क्षमता है नहीं जो मैं।
हाई कोर्ट ने आपसे कहा था, ये कहा है ना जो ऑर्डर आप दिखा रहे हैं कि भाई आपको एक तो उम्र में छूट दी जाए और दूसरा जो कंपलसेशन के लिए आप कह रहे हैं तो वो आर्थिक सहायता आपको सिविल कोर्ट देहरादून जाना पड़ेगा। अब आप क्योंकि इतना लंबा केस तो आप पहले एक ऑलरेडी लड़ चुके हैं, उसमें भले ही आप दोष मुक्त हुए लेकिन सात आठ साल उसमें भी लग गए, तो यहाँ भी आपको ये डर लग रहा है कि अगर मैं आर्थिक मुआवजे के लिए अगर मैं केस करता हूँ तो उसमें वक्त लगेगा।
हाँ सर, इसमें ज़रूर लगेगा, 10 से 15 साल लगेगा, क्योंकि जिन लोगों ने मेरे साथ गलत कर रखे हैं वो पुलिस अधिकारी है, उनका मजबूत पकड़ है, और जिन लोगों के खिलाफ मैंने आवाज़ उठा रखा है वो एक प्रशासनिक अधिकारी है, एसडीएम जैसा आदमी, पीसीएस अधिकारी है। ऐसे अधिकारी के खिलाफ मुझे कोर्ट में डालने से हो सके इस दौरान मेरे लिए कुछ भी साजिश के तहत मुझे ये लोग षड्यंत्र की तरफ फंसा सकते हैं या मुझे मेरी हत्या कर सकते हैं। मुझे ये भी डर सता रहा है। मानवाधिकार ने सुरक्षा मुहैया के लिखा था, लेकिन उसमें भी कोई कार्रवाई नहीं हो पा रहा है। मैं इस सिलसिले में कोटगाड़ी में बैठा था, वहाँ से भी मुझे झूठा आश्वासन देके उठाया गया। मैं मुख्यमंत्री धामी जी से अपील कर रहा हूँ, पुलिस महानिदेशक देहरादून से जितने भी उत्तराखंड के प्रशासनिक अधिकारी, राजनीतिक लोग हैं, सभी से अपील करता हूँ कि मुझ गरीब की भविष्य को देखते हुए मेरी आवाज़ सुना जाए, मुझे न्याय दिया जाए। मेरी यही मांग है सरकार से। और मैं ये भी कहना चाह रहा हूँ, अगर आज मैं इस मामले को कोर्ट में लड़ता हूँ तो चाहे सरकारी वकील या प्राइवेट, बिना पैसे का हो नहीं सकता है, और ना मेरे पास इतना पैसा है। और झूठ बोल रहा हूँ तो मैंने बैंक एसबीआई पिथौरागढ़ बंगा पानी से लोन ले रखा है, एक तरफ बैंक भी लोन के लिए मुझे बार बार प्रताड़ना कर रखा है। अब मैं जाऊं तो कहाँ जाऊं? तो सरकार मुझे इंसाफ दिया जाए। मैं उत्तराखंड का हूँ, मैं एक गरीब परिवार का हूँ। मेरे माँ बाप का सपना था मेरा लड़का पढ़ेगा लिखेगा, नाम रोशन करेगा, लेकिन मैंने अपने नाम नहीं डूबने दिया, न सरकार का नाम नहीं डूबने दिया। मुझे विश्वास है मुख्यमंत्री जी मेरी आवाज़ सुनेंगे। जो मैंने सरकारी नौकरी की तैयारी करा उसमें मुझे वरीयता दिया जाए। और मैं मैं पुलिस विभाग से ये कहना चाहता हूँ कि जिस समय मुझे गिरफ्तार किया था उस समय मेरी उम्र 19 साल था, आज मुझे 36 साल है।
अभी कितनी उम्र है?
क्या डीजीपी सर, ये पुलिस की भर्ती जो खुला है, क्या आप मुझे ये 36 साल की उम्र में 19 साल की वरीयता दे सकते हो? मेरा ये प्रश्न भी है। जो मेरे 14 साल बर्बाद, क्या आप मुझे 14 साल की छूट दे सकते हो? मैं डीजीपी सर से भी कहता हूँ, मैं हल्द्वानी में एसएसपी से भी मिला, डीजीपी सर को भी लिख चुका हूँ, सभी अधिकारी सचिवालय में उप सचिव से भी फ़ोन कर चुका हूँ, प्रमुख सचिव से भी कर चुका हूँ, जितने भी सचिव हैं सब लोगों से मैंने ये मामला, उन्होंने पल्ला झाड़ दिया कि फलाना स्तर से आपका मामला है, फलाना स्तर से। जब कहीं से किसी अधिकारी सचिव से लेकर सबसे फ़ोन करने के बाद उनका नंबर मेरे पास भी है, जिन लोगों से मैंने संपर्क किया है, कहीं से मुझे कोई आस्था नहीं रहा, तब मुझे ये देहरादून में छब्बीस जनवरी से भूख हड़ताल करने के लिए मजबूर होना पड़ेगा करके लिख रखा है, जो कि मैं मुख्यमंत्री को कल खुद ऑफिस में मिल के दे चुका हूँ। बस मैं ये नहीं चाहता हूँ कि मुझे छब्बीस जनवरी के दिन भूख हड़ताल में बैठने को मजबूर होना पड़े और मेरे साथ कुछ अनहोनी हो और मुझे आत्मघाती कदम उठाने को मजबूर ना करे।
किस तरह की नौकरी आप चाहते हैं? क्या देखिए 36 वर्ष तो हो चुके हैं। देखिए मनोज जी, ऐसा है आपके साथ जो कुछ हुआ है वो इस देश में बहुत लोगों ने इस तरह की चीज़ें झेली हैं। गुजरे हुए वक्त को वापस नहीं लाया जा सकता। ये बात सही है कि आपके साथ गलत हुआ है और कोर्ट ने भी इस बात को कहा है, जहां से आप बरी हुए हैं। वो घटना जो थी हो गई, बीत गई। अब आपको एक सकारात्मक दृष्टि से आगे आपको क्या लगता है कि किस तरह की जॉब आप कर लें, मिल जाए? क्योंकि जैसा आपने कहा कि 19 साल की उम्र थी जब आप गिरफ्तार हुए थे उस मामले में, आज आप 36 साल के हो गए हैं, तो कांस्टेबल की जो भर्ती आई है उसमें 22 साल की उम्र है, तो आपको तो उसमें शामिल किया नहीं जा सकता। और कई रास्ते हो सकते हैं जिसमें सरकार आपकी मदद कर सकती है, आपको उस तरफ आगे बढ़ना चाहिए।
बस मेरा कहना यही है कि मेरे शिक्षा शिक्षा के हिसाब से, मुझे योग्यता के हिसाब से जॉब दिया जाए। जो मेरी उम्र है, जैसे अभी समूह गौ का निकला है सिंचाई विभाग मेट में, दोनों पदों में डाल रखा है मेरे द्वारा, उसमें भी किया गया है, उसमें मेरी बयालीस साल था, एक चांस मेरे पास यही बचा है, इसके बाद मेरे लिए कोई चांस भी नहीं है। क्यों मैं ये नहीं चाहता कि मुझे भूख हड़ताल करने को मजबूर होना पड़े। मैं सरकार से यही कह रहा हूँ, मैं पेपर भी दूंगा, जहाँ पर कुछ परेशानी होता है सरकार ने मेरी मदद करना चाहिए। मैं चयन आयोग से भी अपील करता हूँ कि मेरी उम्र अंतिम बचा है, अगर ये इस लड़ाई से मैं हार गया तो मुझे उत्तराखंड में जीने का कोई अधिकार नहीं है। तो मेरे साथ ऐसा व्यवहार ना करे सरकार, भ्रष्ट अधिकारी जिन्होंने मेरे साथ किया। मैं उत्तराखंडी हूँ, मैं कोई पाकिस्तान से आया हुआ व्यक्ति नहीं हूँ, कोई बाहरी स्टेट का नहीं हूँ। मेरे पूर्वजों ने भी उत्तराखंड बनाने में योगदान किया है। तो मैं सरकार से अपील करता हूँ, जो मेरी उम्र है, उम्र के हिसाब से मुझे दिया जाए। मैं मुख्यमंत्री ये लिखित से कुछ नहीं होना है, लिखित तो मेरे पास बंडलू भरा है। स्पष्ट मुख्यमंत्री जी सचिवालय से जो भी इसमें जवाबदेही अधिकारी हैं वो मुझे बुला के ऑफिस में बुला के वार्ता करें, जो मेरी भविष्य है इसमें बैठ के बात करके मेरी भविष्य के बारे में वार्ता कर मुझे कुछ ना कुछ समाधान दिया जाए। और मैं पिथौरागढ़ अब नहीं जा सकता हूँ, जिस दिन मुझे आपदा विभाग में झूठ बोल के रखा गया वहाँ से भी हटा दिया गया है। तब से मैं हल्द्वानी देहरादून में दर दरे ठोकरें खा रहा हूँ। झूठ बोल रहा हूँ तो खुद मुख्यमंत्री धामी जी ने मुझे आपदा विभाग में पिथौरागढ़ में रखा था। मुख्यमंत्री जी ने चौदह नवंबर जौलजीबी मेले में सम्मानित पत्र दिया, अच्छे काम किया। जिन लोगों की जान बचा रखा है शायद उनको भी मेरी आवाज़ सुनाई दे। सारे अधिकारी सचिवालय में भरे पड़े हैं, मुख्य सचिव हैं, गृह सचिव हैं, सारे।
तो क्या ये आपदा विभाग से अभी फिर आपको रखा था, फिर निकाल दिया?
इसमें कॉन्ट्रैक्ट के माध्यम से रखा गया था नौ महीने का, उसके बाद हटा दिया गया, तीन महीने के लिए रखा जा रहा था। मैं खुद नहीं गया। मैंने इस संबंध में मुख्यमंत्री सीएम हेल्प नंबर में भी लिखा, उनके द्वारा साफ कहा गया कि इसमें कोई सरकारी नौकरी नहीं, आप ठेकेदार के माध्यम से है। तब से मैं पिथौरागढ़ से घर नहीं गया। घर में एक वृद्ध पिता है, कर्जा है, बाबू के नाम से भी कर्जा है, मेरे नाम से भी कर्जा है। घर का कमाने वाला एक लौता मैं ही था, मेरा ही बर्बाद हो गया।
आपके साथ जो दूसरा लड़का था उस समय जो गिरफ्तार, उसका क्या नाम था?
उस व्यक्ति के द्वारा मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि उस लड़के ने किया, उसने स्पष्ट यहाँ डर के मारे कहा, यहाँ पुलिस वो शंकर सिंह राणा था, उसने साफ बोला मैं दसवीं क्लास टॉपर हूँ, बारहवीं टॉपर हो सके उसकी कुछ मजबूरी हो, इतना होने के बाद भी उसे नौकरी ना मिला, उसने इसने प्रशासनिक लेवल में हाईलाइट आने के लिए ये कदम उठाया हो।
आपके साथ जो बरी हुआ है वो कौन है?
मुझे उस लड़के का मुझे पता नहीं है कहाँ है, प्रशासन जाने या वो लड़के जाने या जिन्होंने फंसा रखा है वो जाने।
वो कहाँ है अभी इस वक्त?
और इसी सिलसिले में आईजी कुमाऊं मंडल ने भी मुझे आपदा विभाग में अच्छे काम किया करके सम्मानित पत्र दे रखा है। और डीएम पिथौरागढ़ के द्वारा भी मुझे सम्मानित किया गया, आशीष चौहान के द्वारा। और ये हाई कोर्ट का स्टे है। चौदह साल मेरे बर्बाद हो गया, मैं कोर्ट कचहरी के चक्कर में और चौदह साल नहीं खोना चाहता हूँ। मुझे घर परिवार बनाना है। मेरे साथ के लड़के जब छुट्टी घर आते हैं तो मुझे भी दुखी होता है। खास आज मैं भी नौकरी वाला होता, मेरे बुढ़े माँ बाबू का सेवा करता, लेकिन माँ को तो मैंने इस लड़ाई में खो चुका हूँ। बाईस जनवरी को मेरी मम्मी ख़त्म हो गया था, छब्बीस जनवरी को मैं पिथौरागढ़ में भूख हड़ताल में बैठा था। और कल मैंने मुख्यमंत्री जी को ज्ञापन भी दे रखा है और इसमें सारे हैं, मुख्यमंत्री को दिए रखा है, तो उसमें जहाँ जहाँ अधिकारी को दिया है उसकी एक एक फोटो कॉपी भी इस पे लगा रखा है। ये सारे हैं। मैं मुख्यमंत्री जी, जितने भी हमारे उत्तराखंड के प्रशासनिक अधिकारी हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि उन अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई करें। सरकार को ये लगता है कि उत्तराखंड में ऐसे भ्रष्टाचार की जड़ मजबूत है तो इसे ख़त्म करना है तो सरकार करे, लेकिन मुझे तो न्याय मिल दिलाए। और मैं ज़्यादा नहीं कहता हूँ, मैं हमारे जय भारत चैनल का भी बहुत आभारी हूँ, जो मुझ जैसा एक गरीब चौदह साल से उत्पीड़न सह रहा है, उसकी आवाज़ उठाने में और मेरी आवाज़ उठाने प्रशासन तक, अधिकारी तक पहुँचाने तक मदद कर रहे हैं। मैं आपका भी बहुत आभारी रहूँगा। ये देवभूमि है, या तो मेरी यहाँ से मुझे इंसाफ मिलेगा पिथौरागढ़ जिले जाने के लिए, या मेरी अर्थी उठेगा, मेरी एक ही मांग है।
नहीं नहीं, देखिए ये कहना गलत है मनोज जी। देखिए आपके साथ सभी की सिंपैथी है, जो भी इस खबर को देख रहा होगा वो आपके इस प्रकरण में कुछ जानेगा तो आपको उसका साथ मिलेगा। आप इच्छा मृत्यु या फिर आप इस तरह की बातें मत करिए। देखिए शासन है, सरकार है, इसीलिए सरकार बनाई जाती है, जनप्रतिनिधि हैं, अधिकारी हैं, वो भी सब आप ही के लिए हैं। कोई बीच का रास्ता आपको ज़रूर मिलेगा। आपने अपना वक्त खोया है, वो वक्त लौटाया नहीं जा सकता, ये तो साफ है, लेकिन आप अपना संघर्ष कर रहे हैं, उसमें हम आपके साथ हैं। देखिए तो ये मनोज कुमार हैं।
और सर मैं इसमें ये पूछा, पुलिस की मारपीट से मेरे दोनों कान पे चोटें हैं, ऑपरेशन होना है।
आज मैं मैं
झूठ बोल रहा हूँ, दून कोरोनेशन हॉस्पिटल, दून हॉस्पिटल में मेरा इलाज चला था सिद्धू वाला जेल से। अगर झूठ बोला तो यहाँ से भी रिकॉर्ड निकाला जाए। बस मेरा एक ही मांग है, जो मेरी सरकारी नौकरी से वंचित है उसके जगह में सरकार मुझे कहीं ना कहीं जॉब दिया जाए और जो आर्थिक नुकसान हो रखा है उसकी भरपाई दिया जाए और मेरा बैंक ऋण मैं अदा कर सकूं और अपना भविष्य में आगे बढ़ा सकूं। मैं यही मैं सरकार से उम्मीद कर रहा हूं। जय हिंद, जय उत्तराखंड, जय देवभूमि।
तो ये मनोज कुमार थे। आज मैं इनसे आपकी इसलिए मुलाकात करवाना चाह रहा था। पिछले दिनों ये राह चलते सड़क में मुझे मिल गए थे और ये मेरे पास आए, इन्होंने तमाम अपनी कहानी मुझे सुनाई। मुझे ऐसा लगा कि वो वक्त मुझे भी याद है, तब मैं कुमाऊं में पत्रकारिता कर रहा था, तो उन दिनों बड़ा सुर्खियों में ये मामला आया कि निशंक को बम से उड़ाने की धमकी दे दी गई है। उत्तराखंड के लोगों के लिए एक नई तरह की घटना थी। पुलिस के हाथ पांव फूलने जाहिर सी बात थी, इतनी बड़ी घटना हुई थी। पुलिस कंट्रोल रूम में फ़ोन आया था, देहरादून से ही इनकी गिरफ्तारी हुई थी, इनके साथ एक और युवक की गिरफ्तारी हुई थी और तब ये कहा गया था ये दोनों ही इसमें शामिल हैं, लेकिन ये केस चला, मामला चला, लंबे समय तक ये मामला चलता रहा। लेकिन उसके बाद जब हाई कोर्ट में भी ये उसके बाद गए, वहाँ भी इनसे ये कहा गया, इनसे इन, इनके प्रति सिंपैथी कोर्ट ने भी दिखाई कि आपका वक्त बहुत निकल गया है। सरकार को कहा गया कि आप इनको कुछ छूट दे सकते हैं किसी नौकरी में तो दीजिए, लेकिन जो आर्थिक मुआवजे का बात है उसके लिए इनको सिविल कोर्ट में फिर एक लड़ाई लड़नी पड़ेगी। जिस घटना के लिए जो आरोप इन पर लगे थे मुख्यमंत्री को बम से उड़ाने की धमकी देने के, वो निराधार साबित हुए कोर्ट में। सात साल तक ये केस लड़ते रहे, तब जाकर बरी हुए, लेकिन तब तक उम्र निकल चुकी थी। ये एक ऐसी कहानी है जो जिस पर आपको सोचना चाहिए। क्या ऐसे लोग हैं जो जो कानून की लड़ाई लड़ते लड़ते अपना वक्त बिता देते हैं और फिर बाद में जब उनको न्याय भी मिलता है तो वो न्याय फिर किस काम का रह जाता है? ये बड़ा सवाल है। अब देखना ये है कि मुख्यमंत्री से, सरकार से गुहार लगा रहे हैं, क्या इनके लिए कोई रास्ता खोजा जा सकता है। कैमरामैन मयूर उपाध्याय के साथ हेम भट्ट, Jai Bharat TV.